चलिए आज बनाते हैं व्रत और उपवास के लिए मूंगफली की बर्फी। मूंगफली की ये बर्फी इतनी नरम है कि बिना दांत वाले भी इसे आसानी से खा सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। बस 10 से 15 मिनट में ये बर्फी बनके तैयार हो जाएगी और पहली बार भी बना रहे हैं ना तो भी बहुत ही परफेक्ट टेक्सचर के साथ आपकी ये बर्फी बनके तैयार होगी।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ हेतल और kitchen kraft recipes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
मुंह में जाते ही घुल जाए ऐसी मूंगफली की बर्फी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे मूंगफली। तो ये रोस्टेड मूंगफली है जिसके छिलके मैंने निकाल दिए हैं। आप चाहे तो मार्केट में जो रेडीमेड भुनी हुई मूंगफली मिलती है रोस्टेड वाली, वो भी ले सकते हैं, या फिर घर पर भी उसे रोस्ट करके उसके छिलके निकाल कर इस तरह से तैयार कर ले। तो ये मैंने वजन में ली है 250 ग्राम। आगे मैं आपको कप से मेजर करके भी बताऊंगी कि कप से अगर मेजर कर रहे हैं तो कितनी है। और 150 ग्राम यहाँ पर मैंने चीनी ली है और इसमें डालेंगे हम फ्लेवर के लिए कार्डेमम पाउडर यानी कि इलायची पाउडर, आधा टीस्पून मैंने लिया है। अब मिक्सर जार के अंदर सबसे पहले हम मूंगफली को ग्राइंड करेंगे। तो कप से मेजर करके देखें तो तकरीबन पौना दो कप ये मूंगफली है और वजन में है 250 ग्राम। आपको जो भी कन्वीनियंट है उस तरह से आप इसे मेजर करके ले सकते हैं। अब मिक्सर जार में कंटिन्यूअस हमें इसे नहीं चलाना है। मिक्सर को इस तरह से चालू बंद करते हुए ग्राइंड करेंगे तो मूंगफली के अंदर जो नेचुरल ऑयल रहता है ना, वो बिल्कुल भी रिलीज नहीं होगा। तो इस तरह से हम दो बार बैच में इसे ग्राइंड करेंगे। तो देखिए बढ़िया से हमारी जो मूंगफली है ग्राइंड हो गई है और उसमें से तेल भी नहीं निकला है। और इसे हमें बहुत महीन नहीं पीसना है। और जो चीनी है वो भी हम मेजर करके देख लेते हैं, अगर कप से आप ले रहे हैं तो कितना लेना है। तो कप से आप मेजर कर रहे हैं तो पौना कप यानी कि 3/4 कप है और वजन में है 150 ग्राम। तो चलिए मेजरमेंट तो हो गया। अब हम करेंगे बर्फी बनाने के लिए चाशनी। तो यहाँ पर मैंने एक फ्लैट पैन ले लिया है और उसके अंदर डालेंगे चीनी। तो 3/4 कप चीनी है, वजन में 150 ग्राम, तो आधा कप हमें पानी मिलाना है और हमें एक तार वाली चाशनी बनानी है। तो सबसे पहले तो हम गैस की फ्लेम को स्लो रखेंगे और लगातार जब तक चीनी अच्छे से घुल नहीं जाती ना तब तक इसे चलाते रहेंगे। जब भी आप चाशनी बनाते हैं तो पहले गैस की फ्लेम को स्लो रखें और चीनी को अच्छे से मेल्ट हो जाने दें। उसके बाद गैस की फ्लेम को मीडियम और हाई के बीच में रखेंगे और इसे उबलने देंगे। चाशनी में जब इस तरह से उबाल आने लगे, बुलबुले आने लगे, तब हम क्या करेंगे, इलायची पाउडर डाल देंगे। जो लोग रेगुलर चाशनी बनाते हैं घर में मिठाइयाँ वगैरह के लिए तो उनको तो पता चल जाता है देख के, लेकिन जो पहली बार बना रहे हैं या फिर रेगुलर नहीं बनाते हैं तो उनके लिए मैं आगे एक मेथड बताने वाली हूँ। आप देखिए तो स्पैचुला पे इस तरह से जो बूंदें गिर रही है ना, तो लास्ट में उसमें से एक तार जैसा बनेगा, तभी आपकी एक तार वाली चाशनी तैयार हो जाती है।
दो से तीन मिनट और उबालने के बाद एक प्लेट के अंदर हम थोड़ी सी चाशनी अलग निकालेंगे और उसे आधा मिनट के लिए यानी थर्टी सेकंड के लिए ठंडा होने के लिए रखेंगे। उसके बाद चेक करेंगे तो देखिए एक तार बन रहा है और हमें बहुत ही मतलब मोटा वाला एक तार नहीं चाहिए, बस हल्का सा एक तार बनना चाहिए। तो हमारी चाशनी अभी तैयार है। तो जो मूंगफली हमने ग्राइंड करके रखी थी वो इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी ही देर में ये आसानी से एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाएगा और पैन भी छोड़ने लगेगा। तो गैस अभी मैंने बंद कर दिया है। मूंगफली डालने के बाद गैस ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। अब कई बार ऐसा होता है कि जैसे चाशनी आपको पता नहीं चला और जैसे अच्छे से बनी नहीं है, तो उस समय पर क्या होगा कि ये जो आपका मिश्रण है ना वो इस तरह से इकट्ठा नहीं होगा। तो आप क्या कीजिए कि थोड़ी देर के लिए गैस की फ्लेम को ऑन कर दीजिए और उसे चलाते रहिए। तो इस तरह से आपका मिश्रण तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर मैंने एक चम्मच घी इसके अंदर डाल दिया है। घी डालने से इसकी खुशबू तो बहुत बढ़िया आती ही है, लेकिन उसके ऊपर बहुत बढ़िया सी एक शाइन आ जाती है। तो बस अभी ये जो मिश्रण हमारा है वो तैयार हो गया है। तो इसे हम एक मोल्ड के अंदर पलट देंगे। मोल्ड को मैंने पहले ही बेकिंग पेपर लगाकर तैयार कर लिया था। अगर आपके पास बेकिंग पेपर नहीं है तो आप घी से ग्रीस कर लीजिए, या तो फिर कोई भी प्लेट की या थाली के अंदर घी से ग्रीस करके आप उसे पलट सकते हैं, ऐसा मोल्ड ना हो तो। तो बस देखिए अभी आपको ये लग रहा है मिश्रण की थोड़ा सा ये लूज है, लेकिन थोड़ी ही देर में ये जमना शुरू हो जाएगा। तो स्पैचुला से उसको हम लेवल अप कर लेंगे और इसे बस बाहर ही छोड़ेंगे, फ्रीज में नहीं रखेंगे। फ्रीज में बहुत जल्दी से ये जम के तैयार हो जाता है, लेकिन बाहर दो घंटे के अंदर ये तैयार हो जाएगा। फ्रीज में अगर आप रखते हैं तो उसके बाद क्या होता है कई बार कि वो पानी छोड़ता है। दोस्तों आपने यहाँ तक रेसिपी देखी है और मेरी रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। तो मैंने इसे बस तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट छोड़ दिया था। अब क्या करेंगे, इस तरह से हम कट लगा देंगे ताकि बाद में आसानी से हम इसे अनमोल्ड कर सके। दो घंटे में ये अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो दो घंटे के बाद एक प्लेट के अंदर हम इसे पलट देंगे तो बहुत ही आसानी से ये निकल कर बाहर आ जाता है। और ये जो बर्फ़ी है ना दोस्तों, आप इसे एक महीना तक बाहर स्टोर कर सकते हैं और फ्रीज में तो डेढ़ से दो महीना बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और यहाँ पर मैंने जैसे पौना दो कप मूंगफली ली थी, तो आप चाहे तो उसमें एक कप मूंगफली और थ्री फोर्थ कप यानी पौना कप डेसिकेटेड कोकोनट भी ले सकते हैं। दोनों की कंबाइंड बर्फ़ी भी बना सकते हैं, मूंगफली और कोकोनट की। यहाँ पर मैंने सिर्फ मूंगफली की बर्फ़ी बनाई है। तो उसके ऊपर हम थोड़ा सा पिस्ता लगाकर गार्निश कर देंगे। तो रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर तो आपको करना ही है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए और ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। तो फिर से मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।